डिबेनो वंडोल मेरा यूटूब चैनल पर आप लोगों को सब्सक्राइब करता हूँ मैं काल के लिए मतलब 18 तब ओक्टबाथ 2019 के लिए मैंने निप्टी और बैंक निप्टी का डारेक्शन बातने का कोशिज करूँगा मैं जो रगुला कहता हूँ तो उसके पहले मैंने कुछ बात बोलना चाहता हूँ कि मैंने नौया वर्चाप गर्रूप करने जा रहा हूँ है फ्रेंग्स मैंने यह आपके आप लोगों को सोना रहा हूँ है फ्रेंग्स I am creating WhatsApp group where I will provide free calls for some days for trial basis after that it will be paid service the calls will be provided safeguarding the capital first and earn some profit consistently I can provide 85 to 90% accuracy in all segments equity futures option commodity those in will be in loss it will be minimum so I'll use hedging mechanism in any mode like arbitrage pair trading or option hedging so minimum investment required is 25k to earn a decent profit those interested may please whatsapp this number saying yes those who are regular viewer of my youtube channel in whatsapp group facebook page may refer to my videos on regular views strategies recommendation anyway I have this nifty October future chart open need to add one a B oh this is the waiting nella अगला दिन मैंने जो बूलते के आप जाने का पौररीटी दिर्खाता जएधा है तो जो पास्यों का जो लेवेली ता लो ईूर्श्रेस था वो बेक किया ये देके ये इदार एकलिए ये उली एक मैंने इदा करने का कोजिस किया गिंस अच्छा नहीं हुआ लेकिन यह फेट क्ऊ-चल्डर एक पेटर्न बॉना आ है हेड क्ऊ-चल्डर पादैन बॉना आ है तो हेडें सोल्डर पेटर्न बना है और इधर यह सूल्डर इधर क्ऊ-प यह तो इतना तक मतलब 17 यह का आना चाहिए इनिसियाली ये एपीबोनसी लेवेल का 61.8% का उपर चला गिया ये 100% वे भी 100% तक उपर जा सकता है नीचे जाने के लिए इसको 11.325 के नीचे जाना पड़ेगा उसके बाद ये 11.224 उसके बाद 11.13 तक आ सकते है जो बहुत ही मुश्किल है चार्ट का इंडिकेटर भी ये इंडिकेट का रहा है ये अभी उपर जाएगा इसका कोही क्रोसवर और ब्रेक हो चुका है और बैंक निफ्टी का चार्ट तो बैंक निफ्टी में ये जो चैनल देखिए ये ब्रेक किया है ये जो चैनल है इसको ब्रेक किया है तो अ है भी उपर गया आज वो 61.8% के उपर सस्टेन नहीं करबाया था लेकिन आज ये 61.8% के उपर सस्टेन किया है ये 61.8% के उपर क्लोज दिया है ये अभी 100% तक मतलब 39,600 तक ये जा सकता है इनिशियाली उसके बाद फिर ये 33,000 के उपर जा सकता है नीचे आने के लिए इसको 8,600 तोड़ना पड़ेगा उसके बाद ये इसका ब्रेक आप है 77,792 उसके बाद ये 26,800 या 900 तक आ सकता है तो इसका भी चार्ट का इंडिकेट किया है ये अभी उपाज जाने के लिए और भी थोड़ा सा सिगनाल इसका बाकी राया गया और का हिसाफ से तो लेकिन आसा कता हूँ कि ये उपर ही जाएगा और इसका आप्शन चेन मैंने निट्री का आप्शन चेन देखूंगा तो इसका पीचीया रिशियो मैंने 24 अक्टवाट का लिया है इधा 24 अक्टवाट में सॉरी इसको 24 अक्टवाल देना है इसका पीचीया रिशियो अल्मोस्ट 1.33 है और इसका जो सपोर्ट रेजिस्स्टेंस लेवल है ये 11,700 में है कॉल साइट में फूर्ट पूट बिल्डफ हुआ है और फूट साइट में इसका सपोर्ट है इसका 11,500 लेवल में इसका सबसे जड़ा ओपन इंटरेस्ट है और इधर शॉट बिल्डफ हुआ है तो इंडिकेट करता है ये उपर ही जाएगा और बैंक निफ्ट का जो इसका चार्ट अनलिसिस का ऑप्शन चेन देखूंगा तो बैंक निफ्टी का 24th October में इसका 24th October में इसका 1.19 PCR एस्यू है इसका सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल है 39,500 में और सपोर्ट है आटासेजर पास्टो में और इसका short build up हुआ है इसका long build up हुआ है इधर open change in open interest और इधर change in open interest इधर बहुत ज्यादा है तो मतलब यह और और भी यह short build up